Hello everyone, welcome to RaviAditiClasses. आज की वीडियो का टॉपिक है January 2022 के टॉप 50 एमसीक्यूज़। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सभी क्वेश्चन बिल्कुल सिलेक्टेड नहीं है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रही हैं तो ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करेगी। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। पहला क्वेश्चन है, in which state the Narendra Modi Marg road has been inaugurated in the name of PM Narendra Modi ji. तो किस राज्य में देखिए नरेंद्र मोदी मार्ग सड़क जो है इसका उद्घाटन किया गया है। तो यहाँ भी हमें बताना है कि स्टेट कौन सा है। तो फ्रेंड्स करेक्ट आंसर हो जाएगा Sikkim is the right answer. तो इसका जो नाम रखा गया है देखिए इसका नरेंद्र मोदी जी के नाम पर रखा गया और इसको ऑफिशियली इनॉग्रेट किया गया है सिक्किम के गवर्नर गंगा प्रसाद जी के द्वारा। कुछ क्वेश्चन देखिए नरेंद्र मोदी जी से रिलेटेड हैं। तो नरेंद्र मोदी जो स्टेडियम है वो अहमदाबाद में है। एग्जाम वॉरियर्स एक बुक आपने सुनी होगी जिसके, अ, ऑथर नरेंद्र मोदी जी ही हैं और नरेंद्र मोदी जी भारत के फिफ्टींथ नंबर के प्राइम मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट है question, who has become the new chief secretary of Uttar Pradesh? Right answer is Durga Shankar Mishra. तो फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश के ये नए मुख्य सचिव बने। अब बात आती है उत्तर प्रदेश की जिसकी कैपिटल लखनऊ है। योगी आदित्यनाथ यहाँ के सीएम हैं, आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं। चीफ जस्टिस है यहाँ के राजेश, अ, इनका पूरा नाम है राजेश बिंदल। और उत्तर प्रदेश का जो बॉर्डर है वो 8 स्टेट के साथ लगता है, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार के साथ लगता है। और इसी में अगर हम दिल्ली को मिला दें, क्योंकि वो देखिए यूटी है, स्टेट नहीं है, तो अगर हम दिल्ली को मिला दें यूटी को भी, तो टोटल 9 के साथ ये अपना जो, अ, बॉर्डर है वो शेयर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which IIT has secured the first position in the Atal ranking of institutions on innovation achievement 2021। तो आईआईटी मद्रास ने जो है इस लिस्ट में टॉप किया। बात करें टॉप 3 आईआईटीज़ की, तो फर्स्ट पे है आईआईटी मद्रास, सेकंड पे है आईआईटी बॉम्बे, थर्ड पर है आईआईटी दिल्ली। और ये इसका कौन सा वर्जन यानी कौन सा एडिशन है, तो फ्रेंड्स ये भी ध्यान रखेंगे ये इसका तीसरा एडिशन है। अगला क्वेश्चन है, in which country the world longest metro line has started. तो इसकी जो शुरुआत हुई है फ्रेंड्स ये कौन से देश में हुई है सबसे लंबी metro line? Right answer is Shanghai, China. देखिए अभी चाइना में एक नई मेट्रो लाइन का ओपन किया गया है जो कि चाइना के शंघाई प्रोविंस में इसको ओपन किया गया। इसी के साथ यहाँ पर जो मेट्रो नेटवर्क है वो सबसे, अ, लेंथ यानी सबसे लॉन्गेस्ट हो गया है जो कि 831 किलोमीटर है और ये अभी तक का वर्ल्ड का सबसे लॉन्गेस्ट नेटवर्क है। ठीक है, तो चाइना, अ, जो है वो इसमें, अ, आगे निकल गया है। अगला है, where has the right to pee campaign been launched to improve the condition of public toilets. ये जो कैंपेन है राइट टू पी, इस कैंपेन को शुरू किया गया नागपुर महाराष्ट्र में। अच्छा, इस कैंपेन, अ, से क्या होगा? देखिए इस कैंपेन का मेन पर्पस ये है कि जो सिटीजन्स हैं उनको क्लीन, सेफ और फ्री टॉयलेट्स फ्री में यहाँ पर उनको प्रोवाइड करना, इसका मेन, इस कैंपेन का पर्पस है। तो याद रखेंगे नागपुर महाराष्ट्र में इसको शुरू किया गया। अगला है who has been appointed as the permanent representative of India to the United Nation Conference of Disarmament. तो किससे अपॉइंट किया है? Right answer is Anupam Ray is the correct answer. Next है who has won the title of Mrs India Galaxy 2021? Right answer is Nikita Sokal. तो फ्रेंड्स निकिता सोकल ने, अ, 2021 का मिसेस इंडिया गैलेक्सी का खिताब जीता। अगला है आरबीएल बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ कौन बनी है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए करेक्ट जो आंसर हो जाएगा, आरबीएल बैंक की बात करें तो Rajiv Ahuja is the right answer. RBL bank की स्थापना 1943 में हुई, इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसकी टैगलाइन है अपनों का बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how many Indian writers have been honoured with the prestigious Sahitya Akademi award 2021? तो नंबर्स हमें बताने हैं कि कितने लेखकों को ये जो पुरस्कार है इसे सम्मानित किया गया है। करेक्ट आंसर इज 20। तो इसमें से आपके लिए जो इम्पोर्टेंट है, देखिए एक नाम आपको याद रखना है नमिता गोखले, जिनको इंग्लिश, अ, नोवेल के लिए ऑनर किया गया है और उनका जो नोवेल का नाम है things to leave behind. Novel are very important. Second name आपको याद रखना है दया प्रकाश सिन्हा, जिनको उनके नोबल साहित्य, अ, जिनको देखिए साहित्य अकादमी अवार्ड मिला है हिंदी लैंग्वेज में। ये आपको दो चीज़ ध्यान रखनी है, एक तो नमिता गोखले का नाम ध्यान रखना है, सेकंड दया प्रकाश सिन्हा का। अगला है who has been appointed as a new director general and chief executive officer of Indian Institute of Corporate Affairs. Right answer हो जाएगा प्रवीण कुमार। तो फ्रेंड्स प्रवीण कुमार को अपॉइंट किया गया है, अ, यहाँ पे आप देख सकते हैं महानिदेशक के पद के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन पे हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है कि रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और सीईओ कौन अपॉइंट किए गए हैं। तो देखिए अगर हम रेलवे बोर्ड की बात करते हैं, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, वी के त्रिपाठी अभी नए अध्यक्ष और सीईओ ब-, बने हैं। रेलवे की बात करते हैं तो 1853 में एस्टेब्लिशमेंट हुई, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और अश्विनी वैष्णव इस टाइम पे रेलवे मिनिस्टर हैं हमारे और चेयरमैन वी के त्रिपाठी अपॉइंट किए गए। अगला क्वेश्चन है which of its foundation day has been celebrated by the Defence Research Development Organisation. तो देखिए डीआरडीओ के जो, अ, ने अपना स्थापना दिवस 1 जनवरी को कौन से नंबर का मनाया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटी फोर्थ नंबर का। डीआरडीओ की बात आती है तो देखो 1958 में इसकी स्टेब्लिशमेंट हुई है, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और जी सतीश रेड्डी इसके प्रेसिडेंट हैं।
अगला है who has launched the hundred day education campaign और इस कैंपेन को नाम दिया है पढ़े भारत। ये जो अभियान है देखिए इसको शुरू किया है धर्मेंद्र प्रधान। धर्मेंद्र प्रधान जो कि इस टाइम पे हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं, इनके पास इस टाइम एजुकेशन मिनिस्ट्री है, इनके द्वारा इस कैंपेन को शुरू किया गया। अगला है who has been appointed as a new high commissioner of India to Barbados. Correct answer is S Balachandran, जो कि बारबाडोस में भारत के नए उच्चायुक्त अपॉइंट किए गए। अगला है who has become the new chief secretary of Bihar. Bihar के नए मुख्य सचिव कौन बने? Answer is Aamir Subhani. तो फ्रेंड्स आमिर सुबहानी अपॉइंट हुए हैं बिहार के नए चीफ सेक्रेटरी। बिहार की बात आती है तो 22 मार्च 1912 को बिहार की स्थापना हुई है। कैपिटल है पटना, सीएम है नीतीश कुमार, गवर्नर जो हैं उनका नाम है फागू चौहान, ये ध्यान रखेंगे। और बिहार में एक नेशनल पार्क है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, Valmiki national park. Next question है which team has won the under 19 cricket Asia cup title for the eighth time, यानी आठवीं बार इस जो ये अंडर 19 क्रिकेट एशिया कप है इसका खिताब जीता है भाई इंडिया की टीम ने। तो याद रखेंगे किसने जीता है, इंडिया। और इंडिया ने फाइनल में किसे हराया है तो ये भी ध्यान रखेंगे श्रीलंका को। अगला है देखिए who has been appointed as a new director general of Indian coast guard. Right answer is Virendra Singh Pathania, जो कि फ्रेंड्स भारतीय तटरक्षक बल के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किए गए। इंडियन कोस्ट गार्ड की स्थापना 1978 में हुई है। इंडियन कोस्ट गार्ड डे मनाया जाता है 1 फरवरी को। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, which Indian company has acquired Britain's battery maker Faradion. तो कौन सी इंडियन कंपनी ने इसको एक्वायर कर लिया है, यानी इसका अधिग्रहण कर लिया है? Correct answer is Reliance new energy solar limited ने इसका अधिग्रहण कर लिया। रिलायंस की बात आती है 1973 एस्टेब्लिशमेंट मुंबई में हेडक्वार्टर है। धीरूभाई अंबानी ने इसकी शुरुआत करी है और चेयरमैन इसके हैं Mukesh Ambani. Next question is who has been appointed, यानी किसे एमडी और सीईओ अपॉइंट किया है Equitas small finance bank limited में। तो अभी अपॉइंट किए गए हैं वासुदेवन पठानी नरसिम्ह नरसिम्हन, ये पूरा नाम है, छोटा सा रह गया है, तो ये यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक की शुरुआत 2016 में हुई है। इसका हेडक्वार्टर है चेन्नई में और जो इसके पार्ट टाइम चेयरमैन है ना उनका नाम है अरुण रामनाथन और इसकी टैगलाइन है it's fun banking.
Next question is where has Prime Minister Narendra Modi ji laid the foundation stone of Major Dhyanchand Khel Ratna University? इसकी जो आधारशिला रखी गई है, देखिए ये रखी गई है मेरठ में। तो इसको बनाने में ऑलमोस्ट 700 जो करोड़ रुपए है वो पूरी इसमें लागत रहेगी। और ये जो खेल संस्कृति है ना हमारी, उसको बढ़ावा देगा ये यूनिवर्सिटी। तो मेरठ में इसकी आधारशिला रखी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which country has launched a 5-year plan to become the global robotics hub? Correct answer is China. तो फ्रेंड, चाइना ने 2025 तक दुनिया भर में जो रोबोटिक्स इनोवेशन सेंटर है उसके बनाने के लिए उसने अपना एक टारगेट सेट कर लिया है। तो उसकी पूरी एक पाँच साल का प्लान तैयार किया है। तो यहाँ पे आंसर हो गया चाइना। चाइना की बात आती है तो कैपिटल है बीजिंग, करेंसी है देखिए रेनमिनबी जो कि पहले युआन कहा जाता था। प्रेसिडेंट है यहाँ के शी जिनपिंग। इंडिया और चाइना के बीच में जो बॉर्डर लाइन है उसका नाम है मैकमोहन लाइन कहेंगे इसे। और चाइना पहली कंट्री थी पूरे वर्ल्ड में जिसने पेपर करेंसी को जारी किया था। Next question is, according to the report of National Tiger Conservation Authority, how many tigers have died in 2021? तो 2021 में ये जो रिपोर्ट आई है इसके अनुसार कितने टाइगर्स की मौत हुई है? तो करेक्ट आंसर इज़ 126, जो कि ऐसा कहा जा रहा है कि अभी तक की सबसे ज़्यादा डेथ है टाइगर्स की। 2016 में इससे पहले माना जाता सबसे ज़्यादा थी 121, लेकिन 2021 में आप देख सकते हैं 126 है, तो ये सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड है। अगला है when is global family day celebrated? तो देखिए ग्लोबल फैमिली डे जो है जो हर साल 1 जनवरी को मनाया जाता है, तो ये आपको याद रखना है ग्लोबल फैमिली डे कब होता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कौन सी कंपनी है जिसने वर्ल्ड का फास्टेस्ट फ्लाइंग इलेक्ट्रिक प्लेन बनाया है? तो कंपनी का नाम है रोल्स रॉयस। तो रोल्स रॉयस के द्वारा ये सबसे फास्टेस्ट इलेक्ट्रिक प्लेन है और इसकी अगर हम स्पीड की बात करते हैं तो इसकी स्पीड है 623 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये उड़ान भर सकता है। तो अभी तक का सबसे फास्टेस्ट है। अगला क्वेश्चन है which company has handed over the first of India's 23 electric boats to Kochi Metro Rail Limited? तो कौन सी कंपनी ने ये बोट्स को कोची मेट्रो रेल लिमिटेड को सौंपा है? तो कंपनी का नाम है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड, जो कि कोची में ही है।
नेक्स्ट इज भारतीय सेना ने क्वांटम कंप्यूटिंग लेबोरेटरी को कहाँ पे एस्टेब्लिश किया है? तो देखिए जो ये लेबोरेटरी है ना फ्रेंड्स, इसको एस्टेब्लिश किया है मऊ, जो कि कहाँ है? मध्य प्रदेश में। इंडियन आर्मी की बात करते हैं तो 1895 में एस्टेब्लिशमेंट हुई, हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं general Manoj Mukund Naravane, deputy chief हैं चंदी प्रका-, प्रसाद मोहंती और हर साल इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है 15 जनवरी को। Next is who has been honoured with the world CEO winner of the year 2021। ये जो अवार्ड है इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है किशोर येदिम को। Kishore Yedam federal soft system के सीईओ हैं और ये जो कंपनी है वो हैदराबाद की कंपनी है। अगला है which has been, which has become the first Asian country to win a test match in Centurion, यानी सेंचुरियन में टेस्ट मैच जीतने वाला पहला एशियाई देश कौन सा बना है? करेक्ट आंसर हो जाएगा India is the right answer. अगला है where is the under 19 cricket Asia cup 2021 held. तो इस एशिया कप का आयोजन किया गया था फ्रेंड्स यूएई में, तो इसका आयोजन स्थल आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has become the new brand ambassador of online travel company और इसका नाम है ईज माई ट्रिप डॉट कॉम। तो इसके जो भी ब्रांड एम्बेसडर बनी हैं वो दो को बनाया गया, विजय राज और वरुण शर्मा। तो करेक्ट आंसर हो गया both A and B. Next है विस्तारा एयरलाइन के नए सीईओ कौन बनी हैं? तो विस्तारा एयरलाइन की बात करते हैं तो विनोद कन्नन जो हैं इसके अभी हाल ही में सीईओ अपॉइंट किए गए हैं। विस्तारा एयरलाइन जो है टाटा सिंगापुर जॉइंट वेंचर है और ये इंडियन डोमेस्टिक एयरलाइन है जिसका हेडक्वार्टर गुड़गांव में है। इसके जो चेयरमैन हैं वो हैं भास्कर भट्ट और सीईओ अभी अपॉइंट हुए हैं Vinod Kannan. Next question is which has become the first union territory to have district level good governance index? Right answer is Jammu Kashmir. तो फ्रेंड जम्मू कश्मीर जिला स्तरीय सुशासन सूचकांक वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। अगला है who has been appointed the new steel secretary of India? Right answer is Sanjay Kumar Singh, जिनको इस्पात सचिव के रूप में अपॉइंट किया गया। नेक्स्ट है which company has bought 100% stake in Ellis India and Green Investment. तो इसमें 100% जो हिस्सेदारी खरीदी है वो किसने खरीदी है? टेक महिंद्रा ने खरीदी है। लगभग इसमें 12.5 मिलियन डॉलर का इन्वेस्ट करके ये जो स्टेक है वो खरीदे हैं।
टेक महिंद्रा की बात करते हैं तो ये एक इंडियन मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी है जो कि टेक्नोलॉजी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन या फिर कह लीजिए जो आउटसोर्सिंग सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड करती है। 1986 में एस्टेब्लिशमेंट हुई और इसका जो हेडक्वार्टर है वो पुणे में। नेक्स्ट है who has chaired the forty sixth GST council meeting जो कि न्यू दिल्ली में हुई। अब देखिए जीएसटी का संबंध थोड़ा सा फाइनेंस से आएगा, थोड़ा सा क्या जीएसटी का संबंध है फाइनेंस से, और फाइनेंस मिनिस्टर कौन है? निर्मला सीतारमण जी। तो इनके द्वारा ही इस बैठक की अध्यक्षता करी गई। अब बात आती है जीएसटी, जिसकी फुल फॉर्म है goods and service tax. GST देखिए एक इनडायरेक्ट टैक्स है जो कि इम्प्लीमेंट हुआ था फर्स्ट जुलाई 2017 को, यानी ध्यान रखेंगे इंडिया में ये 1 जुलाई 2017 को इम्प्लीमेंट हुआ था। जीएसटी के रेट्स अलग-अलग हैं, जैसे zero percent, five percent, twelve, eighteen, twenty eight, तो इस तरीके से इसका जो रेट्स हैं वो लगता है। और पहली कंट्री कौन सी थी जिसने जीएसटी को इम्प्लीमेंट किया था, तो वो थी फ्रांस। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो यहाँ से बन सकते हैं। अगला क्वेश्चन है who has become the country's first paperless high court. Right answer हो जाएगा केरल हाई कोर्ट। तो देखिए यहाँ पे जो वर्क होगा, जितने भी डॉक्यूमेंटेशन कुछ भी है वो सब ऑनलाइन हो जाएगा, तो पेपर्स वगैरह की ज़रूरत नहीं होगी। तो पेपरलेस कोर्ट ये जो है वो पहला बना। नेक्स्ट है who has won the women's category title in the all India federation cup carrom tournament 2021। तो महिला वर्ग में खिताब किसने जीता है? रश्मि कुमारी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है इन विच कंट्री पहला केस फ्लूरोना का, जो कि एक रेयर मिक्सचर है इन्फ्लुएंजा एंड कोरोना वायरस का, तो भाई ये पहला केस नज़र आया है कौन से देश में? तो इजराइल में ये अजीबोगरीब देश, अजीबोगरीब जो केस है वो नज़र आया है। और इसमें जो जिसे नाम दिया गया फ्लूरोना, इसमें सांस लेने में कठिनाई होती है। अगला है देखिए जम्मू कश्मीर बैंक के एमडी और सीईओ पद पर किसे अपॉइंट किया गया? Right answer is Baldev Prakash को अपॉइंट किया गया। और जम्मू कश्मीर जो बैंक है इसकी शुरुआत 1938 में हुई और इसका आपको जो हेडक्वार्टर है वो मिलेगा श्रीनगर में। अगला क्वेश्चन देखिए, the chief minister of which state जिन्होंने कौशल रोजगार निगम पोर्टल को लॉन्च किया। ये पोर्टल शुरू किया गया है फ्रेंड्स हरियाणा की सरकार के द्वारा। तो फ्रेंड ध्यान रखेंगे कि किसने शुरू किया है, हरियाणा की सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन में पूछा है who has become the first woman chairman and managing director of Oil and Natural Gas Corporation. Right answer is Alka Mittal. तो ये पहली महिला यहाँ की अध्यक्ष बनी है। Question are very important.
नेक्स्ट है what is the name of India's first test kit to detect the new variant Omicron of corona virus. तो इसका पता लगाने की जो पहली किट है ना, उसका हमें नाम बताना है, उसका नाम क्या रखा गया है। तो राइट आंसर हो जाएगा ओमी श्योर, इसका जो है वो नाम रखा गया है और इसको आईसीएमआर के द्वारा मंजूरी भी दी गई। नेक्स्ट है when is world Braille day celebrated. तो जो विश्व ब्रेल दिवस है फ्रेंड्स, ये हर साल चार जनवरी को मनाया जाता है। देखिए चार जनवरी को क्यों मनाया जाता है? तो चार जनवरी को लुइस ब्रेल का बर्थडे होता है, जिन्होंने इसको इन्वेंट किया था। ये जो स्क्रिप्ट है ना, इसको इन्वेंट किया गया था लुइस ब्रेल के द्वारा, इसलिए इसका नाम भी ब्रेल स्क्रिप्ट रखा गया। तो ब्रेल डे जो है वो इसी उपलक्ष्य में मनाया गया। सबसे पहली बार 2019 में ये सेलिब्रेट किया गया था। अगला है where did union AYUSH minister Sarbananda Sonowal, जिन्होंने हार्टफुलनेस इंटरनेशनल योगा अकेडमी की आधारशिला रखी, तो ये कहाँ पे रखी गई है? तो इसको रखा गया हैदराबाद में। नेक्स्ट है किस देश में कोरोना वायरस का एक नया वेरिएंट जिसको नाम दिया है आई एच यू, ये अभी खोजा गया है। तो ये जो नया वेरिएंट पाया गया है फ्रेंड्स, ये अभी फ्रांस में देखा गया। फ्रांस की बात आती है तो यूरोप कॉन्टिनेंट में एक कंट्री है जिसकी कैपिटल पेरिस है, करेंसी है यूरो। जीन कैस्टेक्स यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। इंडिया ने जो राफेल एयरक्राफ्ट खरीदे थे वो फ्रांस देश से खरीदे थे और यहाँ की पार्लियामेंट का नाम है नेशनल असेंबली। नेक्स्ट क्वेश्चन है where has prime minister Narendra Modi ji inaugurated the new integrated terminal of Maharaja Bir Vikram airport. तो इसमें पूरा जो है इसका, इसका बनाने में चार सौ पचास, सॉरी, चार सौ पचास करोड़ रुपए का पूरा कॉस्ट लगा है। तो इसको, इसका जो इनॉग्रेशन हुआ है वो हुआ है अगरतला त्रिपुरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन से स्टेट ने टॉप किया है मोस्ट ऑफन डिफेक्सेशन यानी खुले में शौच मुक्त विलेज में under the Swachh Bharat mission phase two programme. तो इसमें जो टॉप किया है देखिए फ्रेंड्स, बात करते हैं किसके द्वारा किया गया, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे देखिए ऑप्शन को एक हमें ऐड करना पड़ेगा, Telangana is the right answer. तो तेलंगाना ने इसमें टॉप किया। नेक्स्ट है India has achieve the highest ever export of how many billion dollar. तो अभी तक का सबसे ज़्यादा जो निर्यात हासिल किया गया है वो दिसंबर के महीने में किया गया और कितना किया गया, thirty seven point two nine billion dollar. ठीक है, तो 2020 की अगर हम कंपैरिजन करें तो उससे 37% ये ज़्यादा है। अगला है who has become the new director general of the national mission for clean Ganga. Answer is G Ashok Kumar. तो फ्रेंड्स इन्हें स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन के नए महानिदेशक के रूप में अपॉइंट किया गया।
आ, आ, हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन देखिए क्या है। तीन जनवरी को देश की जो पहली फीमेल टीचर थी सावित्री बाई ज्योतिराव फूले, इनकी कौन सी जयंती मनाई गई? तो आंसर हो जाएगा 191 जयंती इनकी मनाई गई। इनका जो जन्म हुआ था फ्रेंड्स तीन जनवरी 1831 को महाराष्ट्र के जो सतारा डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे इनका जन्म हुआ था। तो इन ये हमारे देश की पहली फीमेल टीचर थी, तो ये आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इनके बारे में याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की क्लास। आशा करते हैं कि आज के सारे क्वेश्चन आप लोगों ने बिल्कुल करेक्ट टिक मार्क करे होंगे। चलिए इंपॉर्टेंट सेशन में मिलेंगे। Thank you so much for watching this video.